अलादिन आ गया है मिस्र में आप सभी को पता ही होगा अब जफर की हाथ लगी है अंगूठी और उसने जीनी को भी हासल कर ही लिया है दोनों तरफ मुकाब्रा बराबर का हो गया है अब इस सब में चल रही है अलादिन और यास्मीन के बीच नोग छोग जी हाँ अलादिन मिलने आते हैं यास्मीन को और यास्मीन उसे कुछ दिखाती है पर उसका ध्यान ही कहीं और लगा है वो तो मजाग के मोल में नजर आ रहा है और किसी और के खयालों में है यास्मीन बिचारी जो अलादिन को दिखाना चाहती थी वो दरसल उसे नजर ही नहीं आता उ उस मस्ती में बाहर उसे कुछ नजर आता है और वो वहां से चला जाता है शायद ये कोई इशारत हाँ जीनी कहीं घूम गया है उस चीज का उस मस्ती में बाहर उसे कुछ और नजर आता है और वो वहां से चले जाते हैं शायद ये कोई इशारत हाँ जीनी कहीं घूम गया है और उसे धूनने के लिए तो क्या अलादिन धून पाएंगी जीनी को अब आगे ये देखना बहुत ही ज्यादा इंट्रिस्टिंग होगा आए जानते हैं यास्मिन का क्या कहना है परेशान ही आश्री मैं बहुत ही संदर सा है स्टाइल करके आती हूं अलादिन को दिखाने के तो कि अब शुब्स अपने स्टूपड कमें स्टाइल करते हैं यास्मिन देखने के लिए अग्री और शुब्स एंगरी आइंग्री और इरिटेटेटी आटी है उस पर बुछ संदर देखने है और उसको समझने आता है क्यों उसको उसको एचे हैस्टाल दिखा रही ए ए तो आजबता है एक लडगी कोई हैस्टाल दिखाते हैं तो इसको इसको इसे होना चीछ एक वाव what a हैस्टाल अब उसने ऐसा कुछ नहीं बोला वोलता है एक बाहता है एक बहुत इरिटेट और परिषान हो जाती हो जैसे कि सब जानते है कि उसको यासमीन से इश्क है, वो जानती है काली जो यासमीन है, वो जानती है कि यासमीन से इश्क है, यासमीन से इश्क है, वो जानती है कि यासमीन से इश्क है, वो जानती है कि यासमीन से इश्क है, यासमीन से इश्क है, वो जानती है कि जानती है, तो उसको लेके she gets very irritated all the time and जैसे कि अभी सीन में बात कर रहा है वो हमेशा यासमीन के बारे में बात करता रहता है so she's also jealous I think कोई signal है or something which is कुछ evil है and मैं भी बतात नहीं सती क्योंकि आगे का स्टोरी है इस पर बहुत में and मैं जिस आओंगी दर्शकों को बोलना चाहूंगी कि आगे बहुत इंट्रेस्टिंग स्टोरीज आ रही है so keep watching Aladin आमत सुना होगा only on sub tv thank you